Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास टेंथ एक्सरसाइज 8.4 के क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करने वाला हूं। जो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर वन और टू के सॉल्यूशन का वीडियो नहीं देखे होंगे तो देख लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या तो फिर आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आपका क्वेश्चन है टेन थीटा बट्टा one minus cot theta plus cot theta बट्टा one minus tan theta. Prove करना है one plus sec theta into cosec theta. तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Solution L H S, L H S क्या दिया हुआ है, टेन थीटा बट्टा one minus cot theta plus cot theta one minus tan theta. यहाँ पे क्या करेंगे, कॉट थीटा को टेन थीटा के रूप में चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन थीटा बट्टा वन माइनस एक बटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, क्योंकि इसका एक फॉर्मूला होता है tan theta into cot theta is equal to क्या होता है, वन होता है। तो tan theta is equal to क्या हो जाएगा, एक बटा क्या हो जाएगा, कॉट थीटा होता है। And cot theta is equal to एक बटा क्या होता है, टेन थीटा होता है। तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला क्या कर दिया, यहाँ पे कॉट थीटा को मैंने एक बटा टेन थीटा लिख दिया। उसके बाद क्या हो जाएगा प्लस, यहाँ पे कॉट थीटा को उसको क्या लिख देंगे, एक बटा टेन थीटा बटा वन माइनस टेन थीटा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन थीटा बट्टा यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन थीटा, यहाँ पे हो जाएगा टेन थीटा माइनस वन, क्योंकि टेन थीटा जब वन के साथ डिवाइड होगा तो क्या बचेगा, टेन थीटा बचेगा, और टेन थीटा को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन थीटा हो जाएगा। यानी tan theta tan theta divide होगा तो वन हो जाएगा, और वन को वन के साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा। फिर साइन प्लस का प्लस, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक बटा टेन थीटा बटा नीचे में है वन माइनस टेन थीटा। यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे क्या है टेन थीटा, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, तो क्या हो जाएगा tan theta by one into यहाँ पे जो बट्टा में है उसको क्या करेंगे, गुना में चेंज कर देंगे। तो क्या होता है, जो नीचे में होता है वो ऊपर और जो ऊपर में होता है वो नीचे हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंटू ऊपर क्या बन जाएगा टेन थीटा बट्टा टेन थीटा माइनस वन हो जाएगा, प्लस प्लस है वन बट्टा टेन थीटा, वन बटा टेन थीटा, यहाँ पे कुछ नहीं है तो नीचे वन हो जाएगा, इंटू यहाँ पे इसको क्या कर देंगे, भाग को गुना में चेंज कर देंगे। तो जो संख्या नीचे में है ऊपर और जो ऊपर है वो नीचे हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या जाएगा, नीचे में है वन तो ऊपर चल जाएगा वन बटा क्या हो जाएगा वन माइनस टेन थीटा। अगला हो जाएगा टेन थीटा को जब टेन थीटा के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा बच जाएगा, बटा क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या one into tan theta minus क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। यहाँ पे क्या करेंगे, प्लस का साइन देंगे। अब यहाँ पे वन बट्टा यहाँ पे क्या बन जाएगा tan theta into one minus tan theta.
अब यहाँ पे क्या करेंगे, टेन स्क्वायर थीटा है, टेन स्क्वायर थीटा है बट्टा क्या हो जाएगा यहाँ पे टेन थीटा माइनस वन बचेगा। यहाँ पे जो माइनस है उसको माइनस को बाहर कर देंगे हम, टेन थीटा माइनस वन के रूप में यहाँ पे लाएंगे। तो टेन थीटा माइनस वन के रूप में लाने क्या करेंगे, वन यहाँ पे माइनस कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस एक बट्टा यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन थीटा, यहाँ पे प्लस में है वन तो माइनस में हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस में है वो प्लस में हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा टेन थीटा माइनस क्या बचेगा वन बचेगा। अब क्या करेंगे, इन दोनों का क्या लेंगे एलसीएम ले लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा tan theta into tan theta minus one क्या ले लिए एलसीएम ले लिए। अब क्या करेंगे टेन थीटा माइनस वन को डिवाइड करेंगे tan theta into tan theta minus one, तो tan theta minus one tan theta minus one cut जाएगा। टेन थीटा को टेन स्क्वायर थीटा के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बन जाएगा टेन क्यूब थीटा बन जाएगा minus tan theta into tan theta minus one को tan theta into tan theta minus one को डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन आ जाएगा। वन का क्यूब करने पर इसका आंसर में किसी तरह का चेंजिंग नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे एक फॉर्मूला बन जाएगा a cube minus b cube का। तो इसका फॉर्मूला होता है a minus b into a square plus a b plus b square होता है। तो सिंपली इसको इस फॉर्म में क्या करेंगे तोड़ देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा tan cube theta minus one का क्यूब है, तो यहाँ पे a cube minus b cube का फॉर्म में तोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा ए प्लस बी यानी कि tan theta minus one into a square is equal to क्या हो जाएगा tan square theta plus tan theta into one क्या बन जाएगा टेन थीटा बन जाएगा, टेन थीटा इंटू वन क्या बन जाएगा टेन थीटा हो जाएगा। उसके बाद प्लस वन का क्यूब करेंगे यहाँ पे वन का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा वन ही हो जाएगा, बट्टा क्या हो जाएगा tan theta into tan theta minus one. यहाँ पे टेन थीटा माइनस वन और टेन थीटा माइनस वन क्या जाएगा ऊपर नीचे कट जाएगा, तो क्या बचेगा tan square theta plus tan theta plus क्या बचेगा वन बट्टा क्या हो जाएगा टेन थीटा हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा tan square theta plus tan theta plus one बटा क्या है टेन थीटा है। अब ये टेन थीटा है सभी के साथ क्या हो जाएगा अलग अलग डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा बटा tan theta plus tan theta बटा टेन थीटा प्लस एक बटा क्या हो जाएगा टेन थीटा हो जाएगा। तो यहाँ पे tan theta tan square theta में एक कट जाएगा, यहाँ पे टेन थीटा टेन थीटा कट जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन थीटा प्लस एक प्लस एक बटा टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं कॉट थीटा लिख सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे वन को पहले लेंगे one plus tan theta plus cot theta. यहाँ पे क्या करेंगे टेन थीटा का एक फॉर्मूला होता है tan theta is equal to sine theta बट्टा cos theta, and cot theta का फॉर्मूला होता है कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा, ठीक है। तो इसको टेन थीटा को साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा में एंड कॉस थीटा को कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा में इसको तोड़ देंगे। तो क्या हो जाएगा, एक प्लस टेन थीटा को साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा हो जाएगा एंड कॉट थीटा का हो जाएगा कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इन तीनों का एलसीएम ले लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta क्या बन जाएगा, इसका एलसीएम बन जाएगा। यहाँ पे वन को जब इससे डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta बचेगा। जब इसको क्या करेंगे, सिंपली वन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta बन जाएगा। प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब कॉस थीटा को sine theta into cos theta के साथ डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा, कॉस थीटा कॉस थीटा कट जाएगा और साइन थीटा बचेगा, और फिर साइन थीटा को साइन थीटा के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो साइन स्क्वायर थीटा बन जाएगा। यहाँ पे क्या करेंगे, साइन थीटा को sine theta into cos theta के साथ डिवाइड करेंगे तो साइन थीटा साइन थीटा कट जाएगा, तो ऊपर में है कॉस थीटा और जो बचा कॉस थीटा दोनों का स्क्वायर हो जाएगा तो कॉस स्क्वायर थीटा बन जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, एक वन होता है। इसका फॉर्मूला होता है sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। तो यहाँ पे इसके बदले क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो sine theta into cos theta plus sine square theta plus cos square theta का वैल्यू क्या होता है, वन होता है, बट्टा साइन थीटा इंटू क्या हो जाएगा, कोस थीटा हो जाएगा। यहाँ पे क्या करेंगे, sine theta into cos theta है उसको sine theta into cos theta के साथ भाग देंगे, फिर वन के साथ भाग देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta बट्टा sine theta into cos theta plus एक बट्टा साइन थीटा इंटू क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta बट्टा sine theta into cos theta, ये दोनों क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो इसका क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा, प्लस एक बट्टा क्या है, sine theta into cos theta है, तो इसको लिख सकते हैं एक बट्टा साइन थीटा इंटू एक बट्टा कॉस थीटा। एक फॉर्मूला होता है एक बटा sine theta is equal to क्या होता है, वन प्लस एक बटा sine theta is equal to क्या होता है, कॉसेक थीटा होता है, इंटू एक बटा cos theta is equal to क्या होता है, सेक थीटा होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one plus sec theta into cosec theta, ये आपका क्या हो जाएगा, आर एच एस हो जाएगा। आई होप आप लोगों को यह समझ में आ गया हो। यदि आप लोगों को किसी तरह का डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।